दोस्तों, इस पांच बातों को गांठ बांध लो। दोस्तों, अगर आप इन पांच बातों पर ध्यान देते हैं तो आपको पूरे साल पैसे की किल्लत नहीं होगी। तो चलिए बताते हैं वह कौन-कौन सी पांच बातें हैं। ज़रूरतों पर खर्च करनी चाहिए आपको, न कि चाहतों पर। दोस्तों, कई बार हमें जो चाहिए होता है वह उससे कम होता है जो हम सोचते हैं कि हमें चाहिए। एक बेहतर वित्तीय मंत्र का मतलब है कि आप ज़रूरतों पर खर्च करें, न कि चाहतों पर। एक आपातकालीन निधि बनाएं। इस निधि में आप अपने बैंक खाते में तीन महीने का वेतन सुनिश्चित करें ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि नौकरी या व्यवसाय खोने या परिवार में किसी के बेहद बीमार पड़ने जैसी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति का सामना किया जा सके। न्यूनतम का विकल्प चुनें। आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या खरीदना है और इससे कहीं ज़्यादा आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि आपको क्या नहीं खरीदना है। आपको सब कुछ खरीदने की ज़रूरत नहीं है। इस स्थिति में हमेशा अवगत रहें और इन बातों पर ध्यान दें। जल्दी करें बचत की शुरुआत। दोस्तों, आपको नए साल के दिन से ही बचत की शुरुआत कर देनी चाहिए। हो सके तो एक जनवरी से बचत करना शुरू कर दें। नए साल की शुरुआत करने का यह एक बहुत अच्छा तरीका है क्योंकि यह नया साल है, इसलिए देर न करें बल्कि बचत करें क्योंकि यह नया साल है। हम में से ज़्यादातर लोग नए साल के पहले असंख्य संकल्प केवल तोड़ने के लिए ही लेते हैं, लेकिन इसे ऐसा नहीं होने दें क्योंकि यह एक ऐसा संकल्प है जो आपको कभी विफल नहीं करेगा। बचत को अपना सर्वश्रेष्ठ स्थान दे और यह बाकी का ध्यान खुद रख लेगा। पैसे बचाने की तरकीब एक अनुशासन से शुरू होती है। शुरुआत मुश्किल हो सकती है लेकिन इसका अंत बेहतर होगा। आपको सबसे पहले एक आदत बनानी होगी, एक अनुशासन पैदा करना होगा। अपने आप से कहना होगा कि आपको बचत करनी है, अपनी जीवन शैली में छोटे-छोटे बदलाव करने हैं और जल्द ही आप बचत के मामले में खुद को सफलतापूर्वक तैयार कर पाएंगे। आप कितने भी छोटी या बड़ी राशि की बचत कर सकते हैं जो आपकी आय, खर्च और भुगतान के बोझ पर निर्भर करता है, लेकिन हर साल में बचत करें। वैसे भी बचत की राशि का आकार मायने नहीं रखता, आदत मायने रखती है। मासिक आधार पर एक राशि को बचत के रूप में अलग रखना सुनिश्चित करें और इसे छूने का लालच न करें, वरना इससे बचत का पूरा उद्देश्य ही खत्म हो जाता है। दोस्तों, अपनी खरीदारी का योजना बनाएं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप अनावश्यक रूप से खर्च नहीं कर रहे हैं। अपने व्यय को अपनी आय के साथ समायोजित करें। एक अच्छा अभ्यास यह होगा कि आप अपनी आवश्यकताओं की एक सूची तैयार करें, फिर उन्हें अत्यावश्यक और बाद में की श्रेणी में विभाजित करें। उन उत्पादों के सौदों या डील पर नज़र रखें जिन्हें आपने खरीदने का फैसला किया है और तुलना करने के लिए कीमतों को देखें, फिर गहन शोध के बाद सबसे अच्छी डील चुनें। इसके अलावा अपनी खरीदारी का सही समय भी तय करें, जैसे कि यदि इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पाद, गैजेट आप चाहते हैं तो खरीदारी के लिए दिवाली का समय सबसे अच्छा अवसर है, क्योंकि उस समय इलेक्ट्रॉनिक्स सामानों पर ऑफर आते हैं और कम दामों में मिल जाते हैं। दोस्तों, वैवाहिक योजना का प्रबंध करें। दोस्तों, अगर शादी की योजना बना रहे हैं तो पहले से बचत करना आपको शुरू कर देनी चाहिए, ताकि शादी के तुरंत बाद आप खुद को कर्ज चुकाने के बोझ से दबा हुआ महसूस न करें। लेकिन अगर आप इस अवसर के लिए बचत से कुछ अन्य संभावनाएं तलाशना चाहते हैं तो अलग-अलग जरूरतों के उचित उत्पादों को चुनें। बाई now पे लेटर। दोस्तों, अभी खरीदे, बाद में भुगतान करें पर कंज्यूमर ड्यूरेबल्स क्रेडिट कार्ड या लाइन ऑफ क्रेडिट के साथ अल्पकालिक जरूरतें और व्यक्तिगत ऋण के साथ अन्य जरूरतों को पूरा करने पर ध्यान रखा जा सकता है। चुकौती संबंधित दायित्वों को कर लें पूरा। दोस्तों, अपने भुगतान दायित्वों को समय पर पूरा नहीं करना आपके खिलाफ काम करता है, क्योंकि यह केवल आपके भुगतान का बोझ बढ़ाता है, बल्कि आपके क्रेडिट इतिहास पर भी बुरा प्रभाव डालता है। यदि आप अपने भुगतान दायित्वों को टालने और बचत और निवेश को अगले महीने के लिए स्थगित करने की आदत में हैं, तो सुनिश्चित करें कि इसे अगले वर्ष तक न ले जाएं। 2022 को एक नई शुरुआत होने दें, जिसमें आप अतीत की गलतियों को दूर करें और अपने क्रेडिट इतिहास को साफ रखने और क्रेडिट स्कोर को उच्च रखने के लिए अच्छी वित्तीय आदतों को अपनाएं। तो दोस्तों, आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।